नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalkss। जैसा कि आप जानते हैं कि कल हमारे देश में दिए गए थे नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड, लेकिन इत्तेफाक की बात है जिस दिन ये क्रिएटर्स अवार्ड बांट रहे थे मोदी जी, उसी दिन सोशल मीडिया पर दो क्रिएटर्स आपस में लड़ रहे थे। इनफैक्ट लड़ाई का लेवल इतना घटिया चला गया कि सोशल मीडिया की ये लड़ाई जो है वो ज़मीन पर आ गई और एक पर्टिकुलर क्रिएटर की हो गई कंबल कुटाई। और ये कंबल कुटाई करने के लिए elvish Yadav ने एक पूरी टीम बुलाई और झुंड के साथ में मिलकर के कर दी Maxtern नाम के क्रिएटर की कंबल कुटाई। मैं चाहता तो वो वीडियो यहाँ पर डाल सकता था, लेकिन भैया कॉपीराइट वगैरह का लफड़ा हो सकता है क्योंकि YouTube तो वैसे भी मेरे पीछे पड़ा ही रहता है। तो मैंने वो जो कंबल कुटाई के कुछ दृश्य हैं वो Instagram पर रील के तौर पर डाल दिए हैं। मैंने रील के तौर पर एक दो और वीडियो डाले हैं जहां पर elvish Yadav का दोगलापन आप भर भर के देख सकते हैं। कभी वो राम भक्तों पर गोली चलाने वाले मुलायम के पुत्र को डिफेंड करता था, सपोर्ट करता था, उसका भक्त बना घूमता था। लेकिन जैसे ही बीजेपी की सरकार आ गई तो जिधर वजन उधर वजन की पद्धति के तहत elvish Yadav ने पट्टे से थूक करके चाट लिया और राम भक्ति का चोला ओढ़ करके लोगों को दाल चावल वगैरह खिलाने लगा। सो that क्या कि जो लोग हैं ना उसके झांसे में आ जाएं और उसके पुराने जो कांड हैं उन्हें वो भूल जाएं। वैसे ये elvish Yadav जो है ये बिग बॉस OTT सीजन 2 में आया था और जहाँ जहाँ ये अच्छा गया था वहाँ वहाँ मैंने उसे सपोर्ट भी करा था, लेकिन अब मुझे काफ़ी रिग्रेट हो रहा है। लेकिन जहाँ जहाँ ये elvish Yadav गलत गया है, हमने इसे डंके की चोट पर बेवकूफ़ का बच्चा भी बोला है। हालांकि ये सिस्टम सिस्टम की पीपड़ी बजाने वाला सो कॉल्ड बड़ा इन्फ्लुएंशियल जो क्रिएटर है उसे नेशनल क्रिएटर अवार्ड से इग्नोर कर दिया गया है। और ये क्यों कर दिया गया है? बिकॉज जिस तरह से गुंडागर्दी करता फिरता है elvish Yadav. और अभी बीच में एक और Controversy आई थी जहां पर सांपों की तस्करी का आरोप भी लगा था इस elvish Yadav के ऊपर। हालांकि जैसा कि elvish Yadav के बारे में मैंने ऑलरेडी कहा, ये बिग बॉस OTT सीजन 2 में आया था और ये वहां पर जीत भी गया था। और ये जीत गया था बिकॉज ऑफ इसकी एल्विश आर्मी। और इसकी एल्विश आर्मी क्या है भाई? चूतियों की आर्मी। और हमारे इंडिया में अखंड चूतियों को लोग इन्फ्लुएंसर बोल देते हैं, सेलिब्रिटी बोल देते हैं और उन्हें सपोर्ट करते फिरते हैं। फिर चाहे उनका फेवरेट सेलिब्रिटी हो, क्रिकेटर हो या फेवरेट इन्फ्लुएंसर, वो किसी का मर्डर भी कर देगा तब भी उनके जो अंधे फैंस हैं वो उसे जस्टिफाई ही करेंगे। हालांकि इस पूरी Controversy में एल्विश ने फिर से साबित कर दिया कि उसमें रत्ती भर दिमाग नहीं है। हमने ऑलरेडी बिग बॉस सीजन 2 में देखा था, बिग बॉस OTT सीजन 2 में देखा था, इसे ना कोई टास्क पल्ले पड़ती थी ना कुछ पल्ले पड़ता था। वैसे ही यहाँ पर एक और जो दूसरा क्रिएटर है Maxtern नाम का, सागर नाम है, पता नहीं क्या नाम है, उसने एक अलग ही उड़ता तीर छोड़ा। एल्विश ने उड़ता तीर लिया और उसे जाकर के कूट दिया Maxtern को। इसने एफआईआर वगैरह सब करवा दी। अब इस सब में किरकिरी किसकी हुई है? इस सब में किरकिरी हुई है elvish Yadav की। लेकिन उसके फैंस एल्विश के ब्लंडर्स को हाईलाइट करने के बजाय उसे ब्लाइंडली जस्टिफाई करते फिर रहे हैं। अरे भाई ऐसा है कि वो सामने वाला पीटने के काम करेगा तो पीटा ही जाएगा। तो भाई साहब इसी हिसाब से अगर हम बोलते हैं कि वो जो जिया शंकर ने इसको साबुन मिला के पानी पिलाया था तुम ऐसा काम करोगे तो तुमको वैसा पानी दिया जाएगा, तो तुम हमको गाली देना शुरू कर दोगे। मतलब हर संभव तरीके से तुम्हारे हिसाब से ना खाता ना बही, एल्विश ने बोला वही सही, ये तो गलत बात है ना भाई साहब। एनीवे, ये जो पूरी Controversy हुई है इसकी शुरुआत तब हुई जब इस एल्विश ने मुन्नी बदनाम के साथ एक फ़ोटो खिंचाया, गले में हाथ डाल करके गले मिल रहा है, सब कुछ कर रहा है। और ये मुन्नी बदनाम भाई साहब हज़ारों झूठे मरते होंगे तब एक मुन्नी बदनाम नाम का झूठा पैदा होता होगा, जिसने सीए प्रोटेस्ट के टाइम पर झूठ बोल दिया कि कागज़ जल गए हैं। और ये मुन्नी बदनाम अभी बिग बॉस सत्रह में आया था, कितने तो झूठ बोले इसने। एक लड़की को यूज़ करता है उसे फेंक देता, फिर दूसरे को पकड़ता है, सत्रह सौ साठ अलग अलग कहानियाँ सुना देता है। तो एक ऐसा इंसान जो मतलब पूरा सिर से पैर तक झूठा है, जो सनातन का मखौल उड़ाता रहा, मजाक करता रहा, जो सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट करने के लिए झूठी कहानियाँ सुनाता रहा कि कागज़ जल गए, ये जल गए, भाई ऐसे इंसान को एक्सपोज करने के बजाय तुम उसके गले मिल रहे हो, वो भी तब जबकि तुम्हारे सारे फैंस इस मुन्नी बदनाम को एक्सपोज करते रहे, उसको कहीं ना कहीं उसकी असलियत दुनिया के सामने लाते रहे, उसको ट्रोल करते रहे, रोस्ट करते रहे, तुम उसी के साथ मिल रहे हो गले, तो कहीं ना कहीं तुम अपने फैंस को भी तो चूतिया ही साबित कर रहे हो, क्योंकि तुम्हारे फैंस जैसे गाली देते थे या जैसे रोस्ट करते थे या जिसके अगेंस्ट थे, तुम उसके गले मिल रहे हो, तो इससे क्या मैसेज दे रहे हो तुम? वो भी उस लड़के के गले मिल रहे हो जो खड़ा हो गया था प्रोटेस्ट करने की, मेरे तो कागज़ जल गए। इस, इस बंदे की किस बात पर आप यकीन करेंगे? ये तो कल को युद्ध होगा तो देश के गद्दारों के साथ खड़ा हो जाएगा, because ये देश की सरकार के खिलाफ है, ये देश की कल्चर, सभ्यता, संस्कृति उसके खिलाफ है, और वो बंदा जो हमारे कल्चर के खिलाफ है, हमारे सनातन के खिलाफ है, हमारी सरकार के खिलाफ है, उस बंदे के तुम गले मिल रहे हो, तो क्या मैसेज दे रहे हो elvish Yadav तुम? हम्म, अपने में खोट देखने के बजाय तुम तो इस मुन्नी बदनाम जो सिर से लेकर पैर तक खोट से भरा पड़ा है उसको तुम डिफेंड कर रहे हो ट्वीट करके कि खोट देखने बैठेंगे तो बहुत सारी खोट निकलेंगे। अरे वो तो खोटीला इंसान है पूरा ऊपर से नीचे तक यार, और ऐसे खोटीले इंसान का पक्ष लेकर के तुम सनातनियों से ही लड़ रहे हो, उन्हीं सनातनियों से जिन्होंने तुम्हें इतना पॉपुलर बना दिया है, तो तुम तो एक नंबर के एहसान फरामोश साबित हुए elvish Yadav, और मौका परस्त भी। एनीवेज, तो ये जो दो चूतिए क्रिएटर थे जो कि आपस में लड़ रहे थे, एक पर्टिकुलर क्रिएटर जो कि फेमस होना चाहता था, Maxtern नाम है उसका। आप देखिए भाई साहब, अभी थोड़ी देर पहले मैंने इसके फॉलोअर चेक करे थे, नौ लाख बारह हज़ार समथिंग कुछ थे, और थोड़ी देर के बाद नौ लाख तीस हज़ार हो गए। बड़ी ही जल्दी ये एक मिलियन का आंकड़ा जो है वो छू लेगा। और जिस तरह से ये लड़ाई झगड़ा हुआ है, इस लड़ाई झगड़े में इस Maxtern नाम के यूट्यूबर का फ़ायदा हो चुका है, इसे काफ़ी ज़्यादा सिंपैथी भी मिल रही है, लोग इसको सपोर्ट भी कर रहे हैं। लेकिन जब मैंने और डिटेल में देखा इस Maxtern के बारे में, तो भाई साहब ये बंदा फेमस होने के लिए किसी भी हद तक जा सकता था। इनफैक्ट अपने फॉलोअर्स को बोलता था कि comment में भले ही गाली दो, कुछ भी करो, लेकिन इंगेजमेंट की जो प्रक्रिया है वो रुकनी नहीं चाहिए। और I think फेमस होने के लिए या अटेंशन लेने के लिए ही इसने Maxtern ने एल्विश से पंगा लेने की कोशिश करी और एल्विश जो है वो एक नंबर का चूतिया ऐसे ही नहीं है। elvish Yadav जो कि बिग बॉस ओटीटी सीजन टू में जब आया था तो उसने कहा था उसके पॉलिटिकल एम्बिशंस हैं, क्या घंटा पॉलिटिशियन बनेगा elvish Yadav? तू तो एक चूतिया के चक्रव्यूह में फंस गया और अब तेरे ऊपर पुलिस केस भी हो गया है, एफआईआर वगैरह सब हो गई है। और दुनिया को elvish Yadav जो कि बिग बॉस ओटीटी सीजन टू के अंदर पूजा भट्ट के तलवे चाटता था, वहाँ पर पूजा जी जी पूजा जी, बेबिका जी, फलक जी, जी पूजा जी, जी पूजा जी, ये elvish Yadav जो कि अपने YouTube के व्लॉग्स में बड़ा दहाड़ा करता था, महेश भट्ट को आतंकवादी बोल दिया था, महेश भट्ट के लड़के ने हेडली को छुपा के रखा था, बहुत सारी बातें करी थी। सुशांत सिंह राजपूत के सपोर्ट में इसने आ, ये आलिया भट्ट पूजा भट्ट को नेपो किड भी बोल दिया था, लेकिन उन्हीं नेपो किड के ये तलवे चाटने लग गया था। और आपने देखा कि ये elvish Yadav जो कि अपने ब्लॉग्स में तो बड़ा दहाड़ता फिरता, सिस्टम है हमारा, सिस्टम के नीचे रहना पड़ेगा, लेकिन वहाँ सलमान खान के सामने, लेकिन ये सोशल मीडिया पर दहाड़ने वाला elvish Yadav कैसे सलमान खान के सामने भीगी बिल्ली बन करके आंसू बहा रहा था, रो रहा था, पीओवी पीओवी खेल रहा था। यहाँ पर बोल देता ना, ये जो पीओवी पीओवी का जो उसने मुखौटा लगा रहा था बिग बॉस ओटीटी के अंदर, तो यहाँ सोशल मीडिया पर भी वो पीओवी बोलता कि वो Maxtern का पीओवी है या उसका पीओवी है, क्यों चला गया वहाँ पर लड़ने। और ये जो Maxtern नाम का लड़का था भाई, ये क्या मतलब अंधा क्या चाहे दो आंख, उसने कैमरा वगैरह सब छुपा करके सेट कर दिए। एल्विश आया, थप्पड़बाजी करी, घुटने से मारी, इस Maxtern को थोड़ी बहुत इंजरी हुई है, लेकिन इन थोड़ी बहुत इंजरीज ने इस Maxtern को दुनिया जहां का एक FAME और अटेंशन दे दिया है। एंड कोई आश्चर्य की बात नहीं है अगर आपको ये Maxtern नाम का जो पदार्थ है ये आपको बिग बॉस का जो अपकमिंग सीजन है, चाहे वो बिग बॉस ओटीटी हो या जो मेन सीजन होता है उसमें देखने को मिल जाए, बिकॉज इस Maxtern को फेमस होना था Controversy करके, और elvish Yadav ने तो थाली में सजा करके इसको भर भर के मौके दे दिए हैं। तो जहां एक तरफ ये दो क्रिएटर्स आपस में लड़ रहे हैं, वहीं जो तीसरा क्रिएटर यानी कि इस पूरी फसाद की जो जड़ है वो आराम से इन दो क्रिएटर्स को लड़ते हुए देख रहा है, पॉपकॉर्न खा रहा है और Instagram पर स्टोरी में एक गाना भी प्ले करता है कि हंगामा है क्यों बरपा थोड़ी सी जो पीली है। तो कैसे ये मैनिपुलेट करने वाला मुनव्वर जो है इसकी संगत में आकर के elvish Yadav ने विनाशकाल विपरीत बुद्धि मोड़ का चोला पहना और अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार दी, अपनी जग हसाई भी करा ली, दुनिया को दिखा दिया कि elvish Yadav सिर्फ और सिर्फ अपने आसपास के जो लफंटर है उनके बूते ही उछल सकता है। झुंड में जैसे सुअर चलते हैं तो एक सुअर की संगत में आकर के सुअरों की टोली लेकर के इसने एक नल्ले से जो Maxtern नाम का पदार्थ है इस पर एक आक्रमण कर दिया, थप्पड़बाजी कर दी और अपने ऊपर एफआईआर भी करवा ली और दुनिया के सामने खुद को एक्सपोज भी कर दिया कि ये सनातन का एक चोला पहन करके चलने वाला ये elvish Yadav सनातन को गाली देने वाले मुनव्वर को डिफेंड करने के लिए, उसका साथ देने के लिए उन्हीं सनातनियों से लड़ रहा है जिन सनातनियों का ये मुनव्वर और उसका जो इकोसिस्टम है भर भर के मजाक उड़ाते आए हैं। तो ये रहा है एक मेरा रिएक्शन इस पूरी Controversy के ऊपर, जहां पर कि मुन्नी बदनाम तो साइड में अपने मजे ले रहा है, elvish Yadav अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहा है और Maxtern नाम का पदार्थ इसे जो चाहिए था इसे भर भर के दे दिया है elvish Yadav ने। और इस सब में elvish Yadav ने एक नहीं कई सारी बातें और साबित कर दी हैं, जैसे कि कहा जाता है कि कुत्ते को घी हजम नहीं होता, उसी तरह elvish Yadav साबित कर रहा है कि उसे FAME, सक्सेस और जो अमेजिंग फ़ैन फॉलोइंग मिली है वो हजम नहीं हो रही है। और जिस तरह से विनाशकाल विपरीत बुद्धि, खुद को बहुत ज़्यादा घमंड में लाद लिया था रावण ने भी, उसे अपने अलावा सब तुच्छ प्राणी लग रहे थे, वैसे ही एल्विश को लग रहा है कि वो बहुत बड़ा तुर्रम खान बन चुका है, वो किसी के भी घर में घुस सकता है, किसी को भी ऑन कैमरा मार सकता है, पतली गली से निकल सकता है, बीजेपी के नेता उसकी जेब में रहते हैं। तो इतना जो घमंड ओढ़ लिया है एल्विश ने, और जब घमंड में जब इंसान आ जाता है तो उसका पतन होना तो लाजमी है। ठीक वैसे ही जैसे फुद्दू फरहान की अम्मी का नाम शब्बो आजमी है। इन सारी चीज़ों को आप देखें और ख़ुद अपने आप से पूछें कि क्या ये एल्विश जैसे लोग या मुन्नी बदनाम जैसे लोग या ये Maxtern जैसे लोग इतनी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग डिज़र्व करते हैं क्या? जिस तरीके से ये चूतियापंती कर रहे हैं, मेच्योरिटी का परिचय दे ही नहीं रहे हैं, ऐसे चूतिए हमारे देश में इन्फ्लुएंसर्स बन करके बैठ जाते हैं, लोग इन्हें आइडियलाइज करते हैं, लोग इन्हें अपना रोल मॉडल मान लेते हैं। क्या कहीं से कहीं तक ये एल्विश या मुन्नी बदनाम या ये Maxtern जैसे लोग डिज़र्व करते हैं कि कोई इन्हें अपना रोल मॉडल माने? ये सवाल आप अपने आप से पूछें तो ज़्यादा बेहतर होगा। आपका क्या कहना है इस पूरे माजरे के ऊपर comment करके अवश्य बताइएगा। आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें और करें चैनल को Subscribe यदि आपने नहीं किया तो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.